सब लोगों को स्वमूल्यांकन करना चाहिए। एक प्रधानमंत्री जिनके अंदर इतनी संवेदना होती है कि किसी क्रिकेटर की उंगली में चोट आती है तो सुबह उठ के ट्वीट करते हैं, अच्छा लगता है। लेकिन मणिपुर जल रहा है, जल गया एक हद तक। वहाँ हमारी बहनों की नग्न परेड हो रही है, बंदूक, गन्स, आर्सेनल्स लूटे जा रहे हैं, स्टेट कोलैप्स कर गया है, बॉर्डर स्टेट है, और आप एक संदेश नहीं दे पाए प्रधानमंत्री जी आज तक सदन के अंदर। हम तो विस्तृत चर्चा के माध्यम से आपको नीचा नहीं दिखाना चाहते हैं, आपकी पॉलिसी फेलियर नहीं बताना चाहते हैं, हम सामूहिक शर्म का एक संदेश भेजना चाहते हैं मणिपुर, लेकिन आपकी उसमें भी दिलचस्पी नहीं, कोई दिलचस्पी नहीं। आप मूलतः बने हैं चुनाव लड़ने के लिए, गवर्नेंस आपकी विधा ही नहीं है, ये सबको अब लग रहा है।
तो रास्ता क्या होगा फिर? अब तो आप लोगों ने काले कपड़े भी पहन लिए, अब क्या बचा?
देखिए, काले कपड़े तो मोदी जी कोई सिर्फ सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन हम संसदीय लोकतंत्र में प्रतिरोध की जितने ऑप्शन अवेलेबल हैं हम सबका इस्तेमाल कर रहे हैं। अविश्वास प्रस्ताव क्या है, हमें पता है नंबर हमारे साथ नहीं है, लेकिन मॉरल मेजॉरिटी हमारे साथ है, लेजिस्लेटिव मेजॉरिटी पीएम के साथ है। अगर मॉरल मेजॉरिटी के रास्ते पे पाँच कदम भी प्रधानमंत्री जी चलते हैं, उनके हक में भी बेहतर होगा, उनके दल के हक में बेहतर होगा, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू से लेकर के जो प्रधानमंत्रियों की श्रृंखला है ना, मनमोहन सिंह तक या अटल बिहारी वाजपेयी तक, उस श्रृंखला में अपने मनसा वाचा कर्मणा से प्रधानमंत्री जी फिट नहीं बैठ रहे।
जिस इंडिया नाम पर आप लोग प्राउड रख रहे हैं, उन्हीं इंडिया नाम को हार की वजह मोदी जी गिना रहे हैं कि भारत के लेवल के साथ अपने पुराने पापों को छुपाने में congress पार्टी।
इसलिए मैंने कहा कि प्रधानमंत्री जी को बहुत तेजी से अपने स्क्रिप्ट राइटर बदलने होंगे, वो नुकसान कर रहे हैं। हमको तो लग रहा है कोई इंटरनल सैबोटाज का खेल चल रहा है। प्रधानमंत्री जी भला अपने अपोनेंट के लिए मुजाहिदीन, ईस्ट इंडिया कंपनी, आज तक तो किसी प्रधानमंत्री ने इस तरह से गरिमा विहीन भाषा का इस्तेमाल नहीं किया था। और ये पद की गरिमा होती है, कद हो ना हो, पद की गरिमा होती है। उस गरिमा का प्रधानमंत्री जी आप सम्मान नहीं कर पा रहे हैं, और हम आपसे क्या कहें।
कि वो तो कह रहे हैं दाग छुपाने के लिए नए नाम का लिया
ना, मैं तो इसलिए कह रहा हूँ कि प्रधानमंत्री जी की शब्दावली टिप्पणी लायक भी नहीं हो रही है अब, टिप्पणी लायक भी नहीं, बल्कि मैं उस पर रिएक्ट करके ना मैं अपने को भी कमतर करूँगा। लोगों का जो भरोसा है उनको ये तो जानना होगा ना कि जितने वोट उनको मिले उससे कहीं ज्यादा वोट वाले एक साथ आए हैं, इसी भारत के हैं, इसी इंडिया के हैं। और अगर आपको अपने विपक्ष को देख करके मुजाहिदीन स्मरण होता है तो प्रधानमंत्री जी आपको थोड़ा सा रिलैक्स करके अनुलोम विलोम करते हुए सोचना होगा कि कहाँ ले जा रहे हैं अब विमर्श को।
नहीं, जब आप लोग इंडिया शब्द को बीच में लाए हैं तो बोलना तो होगा। उनका ये कहना है कि नारा महात्मा गांधी ने दिया था, अंग्रेजों भारत छोड़ो। हमने भी नारा दिया है, भ्रष्टाचार भारत छोड़ो, परिवारवाद भारत छोड़ो।
कौन सा भ्रष्टाचार की बात कर रहे हैं?
भोपाल में घोषणा करते हैं और महाराष्ट्र में खेल होता है। प्रधानमंत्री जी की जुबान से अब सबसे बड़े मसीहा आज के दिन में भ्रष्टाचार के प्रधानमंत्री जी। भोपाल में इशारा और इरादा महाराष्ट्र में, कई और राज्यों में भी कोशिश हो रही है ईडी का कार्यकाल बढ़वाने के लिए, इसलिए ये लोग कोर्ट में गए हैं उतनी फटकार के बाद। क्या प्रधानमंत्री जी की मर्जी के बगैर गए हैं कोर्ट में? क्या हम नहीं समझ रहे हैं कि इन्होंने क्या कहा है ईडी ने नंबर दो नाम के नेता को कि हम इंडिया को ब्रेक करके दिखा देंगे। ये आप समझिए कि राजनीति कहां जा रही है।
आप तो विपक्ष के हर नीति निर्धारक बैठक में शामिल होते हैं, क्या होगा आगे सदन का, दिल्ली के अध्यादेश का क्या होगा, अविश्वास प्रस्ताव का क्या होगा?
नहीं नहीं, हमको तो सिर्फ ये सबसे पहले देखना है मणिपुर का क्या हो रहा है। आपके और हमारी तरह के नागरिक हैं वहां, उनको क्या संदेश जा रहा है। कल कन्वेंशन सेंटर में आपने एक मरम्मत की हुई इमारत का उद्घाटन किया और पटाखे चलाए। भला कोई व्यक्ति ऐसा कर सकता है क्या कि वहां जख्म पे मलहम लगाने की जरूरत है, अब पटाखे चला करके ना नमक छिड़क रहे।
तो चर्चा होने दीजिए ना।
चर्चा तो प्रधानमंत्री जी जुबान खोल देना, उनकी जुबान पे ही तो इतना मोटा जिप पड़ा हुआ है, खुल ही नहीं रहा है, उसी जिप को खोलने की कोशिश कर रहा है।